गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों। आज हम क्लास टेंथ की वर्कशीट नंबर 58 को देखेंगे बच्चों, जो कि 20 नवंबर 2020 के लिए है। और आज हम अपने चैप्टर चैप्टर टेन प्रकाश के जिस टॉपिक को कवर करेंगे बच्चों, वो है गोलीय लेंस और उसके द्वारा बनाए और उनके द्वारा बनाए जाने वाले प्रतिबिंब। कि वस्तु को या बिंब को हम कहाँ रखेंगे तो प्रतिबिंब कैसे बनेंगे, वास्तविक बनेंगे, आभासी बनेंगे। तो इन्हीं के बारे में आज की वर्कशीट में हम विस्तार से जानेंगे। तो देखो बच्चों, दिया हुआ है गोलीय लेंस क्या होते हैं। तो दो तलों से घिरा हुआ कोई पारदर्शी माध्यम जिसका एक या दोनों तल गोलीय होते हैं, यानी कि ऐसा पारदर्शी माध्यम मुख्यतः कांच से बनाया जाता है जिसमें कि दोनों तल क्या हो सकते हैं, उसके गोलीय हो सकते हैं या कम से कम एक तल गोलीय होगा। दोनों तल गोलीय के का तो एग्जाम्पल हो गया ये उत्तल लेंस और ये अवतल लेंस। देखो इसके दोनों तल गोलीय हैं, लेकिन इसका एक तल गोलीय इस तरीके से हो सकता है, ठीक है, या फिर ऐसा हो सकता है। देखो इसमें ये वाला तल, ये वाला तल गोलीय है, गोलीय दर्पण, गोली गोला से निकाला गया है इसलिए गोलीय है, और ये वाला तल जो है वो क्या है, प्लेन है। तो हमें इस दोनों को नहीं पढ़ना बच्चों, हमारी जो स्टडी है वो हम इस पर फोकस करेंगे, उत्तल और अवतल लेंस पर। तो आओ हम देखें कि उत्तल लेंस क्या होते हैं। तो उत्तल लेंस होते हैं, ये होते हैं क्या, किनारे से पतले। देखो यहाँ किनारे पतले हैं और बीच पतला है और बीच में क्या है, मोटा है। और ये अभिसारी होते हैं। अभिसारी कहने का मतलब है कि जब इस वाले, इस वाले डायग्राम को आप देखेंगे, ये वाला जो है, ये वाला डायग्राम, तो देखो इसका कहने का मतलब है, अभिसारी का मतलब है कि जब भी समानांतर किरणें उत्तल लेंस पर पड़ती हैं तो वो कहाँ, वो सारी किरणें एक बिंदु पर जाकर इकट्ठी हो जाती हैं, मिल जाती हैं, जिसको हम फोकस कहते हैं। देखो यहाँ पर ये मिल गई हैं, यहाँ एफ टू पर मिल गई हैं। तो ऐसे लेंस को जहाँ सारी किरणें, समानांतर किरणें जाकर मिल जाती हैं किसी बिंदु पर, तो ऐसे लेंस को हम कहते हैं अभिसारी। तो उत्तल लेंस क्या होता है, अभिसारी लेंस होता है। और अवतल लेंस को देखो, अवतल लेंस क्या होते हैं, किनारे से मोटे होते हैं। देखो ये किनारे से मोटे हैं, मोटा है ये भाग, और बीच में क्या होते हैं, ये पतले होते हैं, बीच में ये भाग पतला है। और ये अपसारी होते हैं। अपसारी कहने का मतलब है कि जब समानांतर किरणें पड़ेंगी तो ये क्या होगा, ये क्या, यहाँ क्या होगा, ये देखो जब समानांतर किरणें इस पर आ रही हैं अवतल लेंस पर, तो ये किरणें यहाँ से बाहर की तरफ चली जाती हैं, यानी कि मिलती नहीं है, मिलती हुई प्रतीत होती है मुख्य अक्ष पर। तो जो मिले नहीं, जिसको हम पीछे की तरफ एक्सटेंड करें, पीछे की तरफ किरणों को हम खींचे, तो जाकर वो मुख्य अक्ष पर मिले।
तो ऐसी किरणों को हम ऐसे लेंस को हम कहते हैं अपसारी। तो जो हमारा अवतल लेंस है वो है अपसारी और जो हमारा उत्तल लेंस है वो है अभिसारी। ध्यान रखेंगे इसको। उसके बाद दिया हुआ है उत्तल तथा अवतल लेंस के किरण आरेख बनाने के नियम। क्या क्या नियम है? तो मुख्य अक्ष के समानांतर आने वाली प्रकाश किरण उत्तल लेंस से परावर्तन के बाद लेंस की दूसरी ओर फोकस से गुजरती हैं, ठीक है, दूसरी विपरीत दिशा में। तो यही है पहला कि अगर समानांतर किरणें होंगी तो वो लेंस की दूसरी तरफ, इधर की तरफ नहीं, क्योंकि इधर की तरफ से किरणें आ रही हैं, इधर की तरफ क्या होगा, किसी एक बिंदु पर जाकर, मुख्य अक्ष पर जाकर वो मिल जाएंगी, जिसको कि हम फोकस कहते हैं। और यहाँ देखेंगे उसके बाद है दूसरा कि जो अपसारी लेंस होगा, यानी कि जो अवतल लेंस है हमारा, उसके लिए क्या होगा कि मुख्य अक्ष के समानांतर आने वाली प्रकाश किरण अवतल लेंस से अपवर्तन के बाद लेंस के दूसरी ओर फोकस से दूर चली जाती हैं। तो यही अभी आपको बताया कि क्या होगा, जो समानांतर किरणें होंगी वो क्या होती हैं, वो जब इस लेंस पर, जो हमारा अवतल लेंस है उस पर पड़ती हैं तो ये क्या होती हैं, दूर चली जाती है। देखो ये दूर चली गई हैं, हम उसको पीछे की तरफ मिलाते हैं मुख्य अक्ष पर। यहाँ देखो हमने पीछे की तरफ यहाँ मिलाया है। तो यही एग्जाम्पल आपके दिया हुआ है। देखो समानांतर किरणें हैं तो ये यहाँ फोकस पर जाकर मिल गई हैं। ये हमारा अपसारी लेंस है, यानी कि अवतल लेंस है, तो ये क्या हो गया, दूर हट गया है और यहाँ हमने इसको पीछे की तरफ मिला है, तब जाकर ये मुख्य अक्ष पर फोकस पर जाकर मीट किया है, मिला है, ठीक है। उसके बाद तीसरा है, दोनों ही प्रकार के लेंस में जब प्रकाशिक किरण प्रकाशिक केंद्र से गुजरती है तो अपवर्तन के बाद बिना विचलन के चली जाती है। तो यहाँ है कि जब किरणें प्रकाशिक केंद्र से गुजरेंगी, देखो लेंस के ये बीचों बीच का जो बिंदु है जिसको सी से निरूपित किया गया है, इसको हम कहते हैं प्रकाशिक केंद्र। तो जब प्रकाशिक केंद्र से अगर प्रकाश की किरण गुजरती है तो बिना विचलन के देखो ये इस तरीके से चली गई है, है ना। इसमें भी ऐसा ही है, प्रकाशिक केंद्र से गुजरेगी तो बिना विचलन के वो किरण आगे गुजर जाएगी। उसके बाद बच्चों आओ हम देखते हैं कि उत्तल लेंस के द्वारा कैसे रेखा चित्र बनाए जाते हैं, कैसे प्रतिबिंब बनते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ये वाला जो टेबल है ये टेबल आपको लर्न होना चाहिए और इसी का ये रेखा चित्र, ये सारे जो रेखा चित्र हैं इसी टेबल के बने हुए हैं। तो सबसे पहला है हमारा, आप इसको ऐसे कोरिलेट कर सकते हो बच्चों कि जैसा हमने अवतल दर्पण के लिए देखा है वैसा ही लगभग लगभग स्थिति होती है, थोड़ी सी बदल के उत्तल लेंस के लिए। तो आप अगर इसको कोरिलेट कर पाओगे तो आपको चीजें अच्छे से याद हो पाएंगी। तो यहाँ हम सबसे पहले देखते हैं कि अगर वस्तु अनंत पर है तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, फोकस पर बनेगा और प्रतिबिंब क्या होगा, बहुत छोटा होगा, बिंदु के आकार का होगा और वो वास्तविक और उल्टा बनेगा। तो देखो यहाँ पर ये जो हमारा पहला है ए फिगर है। इस फिगर में देखो समानांतर किरणें आ रही हैं और सारी किरणें कहाँ जाकर मिल रही हैं? फोकस पर मिल रही हैं। आपको ध्यान रखना है कि जो उत्तल और अवतल लेंस है उसके बीचों बीच ये देखो, ये है हमारा उत्तल लेंस है। अगर हमारा ये बीचों बीच क्या है? मुख्य अक्ष है। अब इसके इधर भी फोकस होगा और इधर भी फोकस होगा। इधर वाले के लिए देखो, इस वाले जो गोलीय भाग है इसके लिए इधर फोकस और ये वाला जो गोलीय भाग है इसके लिए इधर फोकस, ऐसे याद रख लेंगे आप। और फोकस के दुगुना क्या होता है? तो होती है त्रिज्या, वक्रता त्रिज्या, जिसको कि हम जो पूरा क्या है इस, ये इसका दुगुना, ये यहाँ से यहाँ तक क्या है? सी है, वक्रता केंद्र है। तो इधर की तरफ वाला क्या हो जाएगा? सी टू आप लिख लो, जिसको कि ये एफ टू, इसको एफ टू लिखते हैं, इधर वाले को एफ वन लिखते हैं। और इसके लेफ्ट में, एफ वन के लेफ्ट में क्या हो जाएगा? सी वन हो जाएगा। और इधर हम एफ टू के लेफ्ट राइट में क्या लिख रहे हैं? सी टू लिख रहे हैं। अब ये देखो, ये जो बिंदु है इसको हम कहते हैं ओ या प्रकाशिक केंद्र। तो हम सारी दूरी प्रकाशिक केंद्र से मापते हैं लेंस में, जैसे कि हम दर्पण में मापते थे किससे? हम दर्पण में मापते थे ध्रुव से। तो यहाँ प्रकाशिक केंद्र से हम मापते हैं। तो यहाँ से यहाँ तक प्रकाशिक केंद्र से सी तक की जो दूरी है वो क्या होगी? उसको हम कहेंगे वक्रता त्रिज्या। यहाँ से यहाँ तक की दूरी क्या होगी? वक्रता त्रिज्या होगी। तो आपको ये सारी चीजें याद रखनी है। तो यहाँ आप देखेंगे कि क्या दिया हुआ है कि जब प्रकाश की किरण, पहली स्थिति को देख रहे हैं, जब प्रकाश की समानांतर किरण किरणें उत्तल लेंस पे पड़ती हैं तो F2 पर जाकर मिल जाती हैं, मीट कर जाती हैं। तो और उस समय वहां जहां मिलेंगी वहां क्या बनेगा? हमारा प्रतिबिंब बनेगा। तो प्रतिबिंब प्रतिबिंब कैसा होगा? बिंदु आकार का होगा, बहुत छोटा होगा और वास्तविक तथा उल्टा बनेगा। उसके बाद बच्चों दूसरा एग्जाम्पल हम देखते हैं कि अगर हमारा हमारी जो वस्तु है वो टू एफ टू से परे है। टू एफ टू अभी बताया था, देखो ये अगर हम इसको एनलार्ज करके देखें, ये है हमारा बच्चों, तो यहाँ देखोगे आप, ये है एफ वन, ये है हमारा सी वन और इसको हम टू एफ वन कहते हैं, और ये है हमारा एफ टू और ये है हमारा टू एफ टू यानी कि सी टू। अगर वस्तु हमारी टू एफ वन से परे है, दूर है, यहाँ देखो हमारी वस्तु यहाँ है, तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? एफ टू और टू एफ टू के बीच बनेगा। ध्यान रखेंगे, अगर हमारा हमारी वस्तु टू एफ वन से यानी कि सी वन से परे है, दूर है, तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? एफ टू और टू एफ टू के बीच बनेगा, छोटा बनेगा और वास्तविक तथा उल्टा बनेगा। ये आप डायग्राम से समझ पा रहे हो। उसके बाद जो तीसरा है कि अगर वस्तु फोकस पर है यानी कि टू एफ वन पर है तो उसका प्रतिबिंब फोकस पर ही बनेगा। याद करो उत्तल अवतल दर्पण में हमने देखा था कि अगर वस्तु कहाँ है? सॉरी, अगर वस्तु हमारा वक्रता केंद्र पर है तो उसका प्रतिबिंब वक्रता केंद्र पर ही बनता था। तो यहाँ पर देखो, अगर वस्तु हमारा वक्रता केंद्र C1 जिसको कि हम टू एफ वन कह रहे हैं, वहाँ पर है तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? दूसरी साइड टू एफ टू यानी कि सी टू पर बनेगा। सेम साइज का होगा, वास्तविक तथा उल्टा बनेगा। फोर्थ वाला हम देखेंगे कि अगर वस्तु हमारा एफ वन और टू एफ वन के बीच है, यानी एफ वन और सी वन के बीच है, तो वस्तु का प्रतिबिंब बनेगा सी टू के परे, यानी कि टू एफ टू से दूर। अब टू एफ टू से दूर बनेगा, कैसा बनेगा? वास्तविक तथा उल्टा बनेगा और बड़ा बनेगा, यानी कि आवर्धित बनेगा। उसके बाद बच्चों फिफ्थ हम देखते हैं कि अगर वस्तु हमारा फोकस पर है, यानी कि एफ वन पर है अगर वस्तु, तो इसका प्रतिबिंब कहीं अनंत में बनेगा। देखो ये अनंत में यहाँ प्रतिबिंब दिखाया नहीं गया क्योंकि अनंत के लिए हम दिखा नहीं सकते प्रतिबिंब को, तो यहाँ अनंत पर कहीं बनेगा, बहुत ज्यादा आवर्धित होगा और ये कैसा बनेगा? वास्तविक तथा उल्टा बनेगा। उसके बाद देखो बच्चों, ये पाँचों केसेस जो हमने देखे, इसमें हर जगह प्रतिबिंब कैसा बन रहा है? वास्तविक तथा उल्टा बन रहा है। ये वाला जो केस है, यहाँ प्रतिबिंब हमारा बनता है आभासी और सीधा। तब बनता है जब वस्तु लेंस के काफी निकट होती है, यानी उसके फोकस के अंदर होती है, फोकस दूरी के। तो यहाँ देखो जो F1 है उसके अंदर F1 और O के बीच अगर हो हमारी वस्तु, देखो ये है हमारा F1 और ये है O, तो F1 और O के बीच हो अगर वस्तु, तो वस्तु का प्रतिबिंब लेंस जिधर वस्तु रखी गई है उधर की तरफ ही बनता है, आवर्धित बनता है, यानी बड़ा बनता है और क्या होता है, आभासी होता है और सीधा बनता है। तो ये आपको जो टेबुलर फॉर्म में भी यहाँ दिया हुआ है, तो ये जो टेबल है आपको बच्चों, ये टेबल आपको याद करने ही पड़ेंगे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि ये काफी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद देखेंगे बच्चों अवतल लेंस द्वारा बनने वाला प्रतिबिंब। तो अवतल लेंस को हम कोरिलेट कर सकते हैं उत्तल दर्पण से। तो हमने देखा था उत्तल दर्पण में चाहे वस्तु कहाँ भी कहीं भी हो, उसका प्रतिबिंब हमेशा क्या बनता है, आभासी और सीधा बनता है और छोटा बनता है। तो यहाँ पर भी देखो वस्तु चाहे हम कहीं भी रखें, इसका प्रतिबिंब आभासी बनेगा और सीधा, आभासी है तो सीधा ही बनेगा और छोटा बनेगा। तो देखो यहाँ पहली स्थिति है कि वस्तु अगर अनंत पर है, देखो सीधी समानांतर किरणें आ रही हैं क्योंकि वस्तु कहाँ है, अनंत पर है। अनंत पर जब वस्तु होती है तो वहाँ से आने वाली किरणें, चलने वाली किरणों को हम समानांतर लेते हैं। तो जब अनंत पर है वस्तु तो दर्पण पर पड़ने के बाद वो क्या हो जाती हैं, दूर चली जाती हैं। देखो ये दूर चली गई हैं किरणें।
और तो अगर हम पीछे की तरफ मिलाते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि यहाँ से किरणें आ रही हैं, यानी कि इसका जो प्रतिबिंब है वो कहाँ बनेगा, फोकस पर बनेगा, एफ वन पर बनेगा, याद रखेंगे। और जिधर की तरफ वस्तु है उधर की तरफ ही बनेगा। अत्यंत छोटा होगा और आभासी तथा सीधा होगा। और अगर वस्तु हमारा अनंत और एफ टू एफ वन के बीच में है, अगर टू एफ वन यानी कि सी वन और अनंत के बीच है अगर कहीं वस्तु, तो वस्तु का प्रतिबिंब बनता है प्रकाशिक बिंदु, यानी कि ओ, इसको ओ लिखना चाहिए था, ये प्रकाशिक बिंदु और फोकस के बीच बनता है, छोटा बनता है और आभासी तथा सीधा बनता है। उसके बाद बच्चों लेंस सूत्र है, जैसे कि हमने दर्पण का सूत्र जाना था उसी तरीके से लेंस का सूत्र है। ध्यान रखेंगे दर्पण के सूत्र में यहाँ प्लस था, लेंस के सूत्र में यहाँ माइनस है। तो one upon F equal to क्या है, one upon V minus one upon U. ये याद रखेंगे यू क्या है, वस्तु की दूरी, जो कि आप जानते हैं हमेशा माइनस में होगा क्योंकि वस्तु को हमेशा ही हम आ, लेफ्ट की तरफ रखते हैं, बाईं तरफ रखते हैं। और जो हमने न्यू साइन कन्वेंशन पढ़ा था, यानी कि जो हमने कार्टेशियन रूल पढ़ा था इसके लिए साइन कन्वेंशन हमने पढ़ा था, वो साइन कन्वेंशन यहाँ लेंस में भी आप इस्तेमाल करेंगे, यानी यू की दूरी हमेशा ही हम माइनस में रखेंगे। इसमें एक और चीज याद रखनी है जो यहाँ नहीं दिया हुआ, वो ये है कि उत्तल लेंस के लिए एफ हमेशा प्लस में होगा और अवतल लेंस के लिए एफ यानी कि फोकस दूरी हमेशा माइनस में होगी। ये चीज आपको याद रखनी है। उसके बाद v जो है वो है प्रतिबिंब की दूरी, प्रतिबिंब किधर की तरफ बन रहा है, बाईं तरफ बन रहा है तो माइनस में आएगा, दाहिनी तरफ बन रहा है अगर वो तो प्लस में आएगा, और एफ यानी कि फोकस दूरी। अब बच्चों एक और चीज जो यहाँ नहीं दी हुई है वो है आवर्धन। तो हमने इसके लिए दर्पण के लिए आवर्धन पढ़ा हुआ है, हम लेंस के लिए भी आवर्धन देखेंगे। तो आवर्धन m इक्वल टू होता है, m से निरूपित करते हैं स्मॉल m से, h two upon h one equal to v upon U. याद रखेंगे हमने दर्पण में माइनस वी अपॉन यू पढ़ा था, H two upon H one, तो यहाँ ध्यान रखेंगे कि सिर्फ वी अपॉन यू है, माइनस नहीं है। तो ये छोटी छोटी सी हैं चेंजेस जिसमें कि बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, आपको कंफ्यूज नहीं होना है। तो ये हो गया आवर्धन। उसके बाद हम देखेंगे बच्चों कि दिया हुआ है कि क्षमता किसे कहते हैं, लेंस की क्षमता। तो यहाँ दिया हुआ है किसी लेंस द्वारा प्रकाश किरणों को अभिसरण या अपसरण करने की मात्रा को उसकी क्षमता के रूप में व्यक्त किया जाता है। यानी कि कोई सा भी लेंस कितना प्रकाश की किरणों को अभिसारित करता है या अपसारित करता है, इसको हम जिस भौतिक राशि के रूप में देखते हैं, उसको हम कहते हैं क्षमता, लेंस की क्षमता। तो इसको हम निरूपित कैसे करते हैं? P से, और P बराबर होता है वन अपॉन एफ़। याद रखेंगे F यानी फोकस दूरी है, जिसको कि हमेशा हम किसमें लेंगे? मीटर में लेंगे। जब हम F को मीटर में लेते हैं तब जाकर P की जो इकाई आती है उसको हम उसको हम D से निरूपित करते हैं, कैपिटल D से, और उसको हम पढ़ते हैं क्या? डायोप्टर। तो याद रखेंगे पावर कहते हैं यानी क्षमता, इसको हम निरूपित करते हैं, इसका मात्रक क्या है? डायोप्टर में। तब डायोप्टर में है, जबकि F किसमें लिए लेते हैं हम? मीटर में। तो आओ बच्चों हम क्वेश्चंस को करते हैं बेटा। तो यहाँ क्वेश्चन आपके दिया हुआ है कि क्योंकि क्वेश्चन में जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है इसमें कुछ कुछ मिस्टेक्स हैं, तो मिसप्रिंट है, तो आओ हम क्या करते हैं इंग्लिश वाली worksheet को देखते हैं। यहाँ आपको क्वेश्चन समझ में आएगा। क्वेश्चन ये दिया हुआ है बेटे, आओ इंग्लिश वाली worksheet खोली है हमने। ये है हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर वन यहाँ दिया हुआ है। ये है क्वेश्चन वन दिया हुआ है five centimetre tall object is placed perpendicular to principal axis of a convex lens of focus focal length ten centimetre. अब हमारा Convex लेंस का मतलब होता है उत्तल लेंस। तो एक पाँच सेंटीमीटर का लंबा ऑब्जेक्ट, टॉल ऑब्जेक्ट, यानी कि हमारा एच वन कितना दिया हुआ है? फाइव सेंटीमीटर है ना। उसके बाद आ, दिया हुआ है आपकी फोकस दूरी दी हुई है दस सेंटीमीटर, एफ दिया हुआ है हमारे, एफ वन दिया हुआ है हमारे कितना? टेन सेंटीमीटर। आपको याद रखना है, अभी बताया था कि उत्तल लेंस के लिए हम क्या लेंगे, फोकस दूरी हमेशा प्लस में लेंगे, और जो यू दिया हुआ है यानी कि वस्तु की दूरी वो हमारी दी हुई है थर्टी सेंटीमीटर, लेकिन हम इसको क्या करेंगे, माइनस में लेंगे, क्योंकि अभी बताया था आपको कि वस्तु हमेशा हम लेफ्ट में बाईं तरफ रखते हैं। अब हमें पूछ रहा है कि जो प्रतिबिंब बनेगा वो कहाँ पर बनेगा, यानी उसका उसकी पोजीशन क्या होगी, उसकी ऊंचाई क्या होगी और उसकी प्रकृति क्या होगी। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, लेंस फॉर्मूला लगाएंगे बाबू बच्चों। तो लेंस फॉर्मूला हमारा क्या होता है, one upon F equal to one upon V minus one upon U, यहाँ दिया हुआ है। अब देखो, अभी हम इस पर बिठाते हैं वन, इस पर हम डालते हैं एफ की वैल्यू क्या लेंगे, वन अपॉन टेन, और हमें वन अपॉन वी निकालना है, तो हम क्या करते हैं माइनस वन अपॉन यू को इस साइड लेकर आ जाते हैं, तो हमारा क्या होगा, यू हमारा कितना दिया हुआ माइनस थर्टी और equal to one upon V. अब देखो इसके लिए क्या करेंगे, ये माइनस यहाँ, ये माइनस यहाँ ऊपर हो जाएगा तो क्या हो जाएगा one upon ten minus one upon thirty equal to one upon V. ये हो गया हमारा। अब हम एलसीएम ले लेते हैं, तो एलसीएम लेंगे तो क्या हो जाएगा thirty three minus one that is two upon thirty, two upon thirty. तो वी हमारा क्या हो गया, आ, हाँ टू अपॉन थर्टी तो v equal to क्या हो गया? उलट देंगे हम थर्टी अपॉन टू क्योंकि ये वन अपॉन वी था, ये वैल्यू क्या है? वन, ये वैल्यू क्या है? वन अपॉन वी है। तो v क्या हो जाएगा? Thirty upon two that is fifteen centimetre यहाँ तक ठीक है कि v की वैल्यू आई है प्लस में फिफ्टीन सेंटीमीटर लेकिन हमें वस्तु कितनी दूरी पर बनेगा? तो फिफ्टीन सेंटीमीटर पर बनेगा। फिफ्टीन प्लस फिफ्टीन है, यानी दाहिनी तरफ़ बनेगा। उसके बाद आपको लेंस की दाहिनी तरफ़ बनेगा। उसके बाद हमें उसकी प्रकृति और उसकी ऊंचाई भी जाननी है। तो इसके लिए हमें आवर्धन लेना पड़ेगा बच्चों। तो आवर्धन क्या होता है? आवर्धन m इक्वल टू अभी बताया था h two upon h one equal to v upon u है। तो देखो h2 हमारे नहीं दिया हुआ, ऐसे ही छोड़ देंगे। H1 हमारे कितना दिया हुआ था? H1 दिया हुआ था फाइव सेंटीमीटर तो फाइव लिखेंगे। V हमारे कितना आया था? फिफ्टीन विथ प्लस साइन और u हमारे कितना था? Minus thirty thirty with minus sign क्योंकि लेफ़्ट में रखा हुआ है। अब देखो h2 बराबर क्या, ऐसे कैंची गुणा अगर कर दो क्रॉस मल्टीप्लीकेशन तो हमारा क्या हो जाएगा? H2 इक्वल टू हो जाएगा कितना? Fifteen into five upon minus thirty ये माइनस ऊपर चला जाएगा। तो अभी कर लेते हैं फिफ्टीन टू जा थर्टी और टू को फाइव से करते हैं अगर हम डिवाइड तो टू पॉइंट फाइव आएगा विद माइनस साइन यानी h हमारा क्या आया? Minus two point five centimetre. अब माइनस कहने का मतलब क्या है? माइनस कहने का मतलब है मुख्य अक्ष से नीचे बनेगा। प्रतिबिंब नीचे बनने का मतलब है वास्तविक तथा उल्टा बनेगा। अब हमारा जो H2 है ये तो हमारा H2 कितना है? 2.5 और H1 हमारा तो H2 यानी कि प्रतिबिंब की ऊंचाई और हमारी बिंब की या वस्तु की ऊंचाई कितनी थी? 5 सेंटीमीटर। तो हमारा जो प्रतिबिंब क्या है वो छोटा बन रहा है। क्यों? क्योंकि वो है 2.5 सेंटीमीटर। तो हमारा कहाँ बना प्रतिबिंब, कितनी दूरी पर बना? 15 सेंटीमीटर दूर बना, राइट साइड में बना, दाहिनी तरफ़ बना लेंस के, और ये वास्तविक तथा उल्टा होगा और ये क्या होगा? छोटा होगा बिंब की ऊंचाई से। तो ये हो गया। उसके बाद बच्चों जो हमारा सेकंड क्वेश्चन कह रहा है बच्चों वो है, आओ हम अपनी हिंदी वाली वर्कशीट से ही देखते हैं। तो सेकंड वाला क्वेश्चन कह रहा है कि अभिसारी लेंस के लिए निम्न प्रतिबिंब के लिए रेखा चित्र बनाओ, कौन से? वास्तविक तथा आवर्धित और दूसरा आभासी तथा आवर्धित। तो इसके लिए हम क्या करेंगे बच्चों, ये हमारे यहाँ पर दिया हुआ है, यहाँ देखेंगे हम वास्तविक तथा आवर्धित बनाना है हमें। तो ये देखेंगे आप कि ये है, ये है वास्तविक बन रहा है, यहाँ पर, यहाँ पर भी वास्तविक बन रहा है, लेकिन आवर्धित बन रहा है। आवर्धित यानी कि बिंब से, वस्तु से वो बड़ा बन रहा है प्रतिबिंब। तो यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, यानी कि पहले वाले ए के लिए, टू के ए के लिए ये दोनों बनाओगे और बी के लिए ये वाला बनेगा जहाँ के प्रतिबिंब आभासी है और सीधा है। तो इस तरीके से बच्चों आज की वर्कशीट आपकी खत्म होती है। थैंक यू बच्चों।